कुंडली में बुरे ग्रह या बुरे भाव, जी हाँ, यह शीर्षक है। तो जन्म कुंडली में कोई ग्रह बुरा या भला नहीं होता। याद रखिए, जब ये भाव वाले ग्रह किसी ग्रह के साथ मिल जाते हैं तो कोई भी ग्रह बुरा प्रभाव देने लगता है। याद रखिए, जन्म कुंडली में लग्न को मूल त्रिकोण, पंचम को मूल त्रिकोण और नवम भाव को मूल त्रिकोण कहा है। और जो मूल त्रिकोण के स्वामी ग्रह होते हैं वो जब भी कहीं बैठेंगे तो अपना शुभ प्रभाव देंगे, वर्चस्व देंगे, किसी भी व्यक्ति में राजयोग कारक हो जाएंगे। ठीक है, हम उन ज्योतिषियों के लिए चर्चा कर रहे हैं जो बेसिक रूप से अभी ज्योतिष के ऊपर चल रहे हैं। इस समय के काल के अनुसार ज्योतिष एक प्रदर्शन मात्र भी तो नहीं रह गया है, केवल लोभ वश रह गया है। तो मैं कहूंगा कि लोभ हर व्यक्ति में होता है, परंतु लोभ का भाव सिर्फ सीमित हो तो लाभ होता है, और अगर असीमित हो जाएगा तो लोभ कहलाएगा, और लोभ ही पाप का मूल होता है। तो अब हम यह बात आपको इसलिए कह रहे हैं कि बेरोजगारी के समय में बहुत सारे हमारे भाई बहन ज्योतिष क्षेत्र में जा रहे हैं। उस ज्योतिष क्षेत्र में जब फलादेश करें तो फलादेश करते समय यह बात जरूर ध्यान में रखें। अभी आप देख रहे हैं यह कुंडली चार्ट है, कोई भी हमने राशि नहीं बिठाई। मैं आपको मूल त्रिकोण, पंचम, लग्न, नवम के बारे में बता चुका हूं। अब जानिए कि केंद्र क्या है। तो इसके लिए हमें एक लग्न यहां पर निर्धारित करना होगा। बेसिक तौर से लग्न मेष हो गया, ये मेष का स्वामी मंगल होता है, ठीक है। ये वृष हो गया जो कि दो दिखाई पड़ रहा है। जब भी कहीं दो दिखाई पड़े ज्योतिष में तो समझ लेना कि वृष राशि है। ये तीन हो गया, काल पुरुष की कुंडली में यही लग्न आता है। ये तीन हो गया, इसका मतलब मिथुन राशि है। और ये चार हो गया मतलब कर्क राशि है। ये पांच हो गया मतलब सिंह राशि है। ये छह हो गया मतलब कन्या राशि है। और ये सात अर्थात तुला राशि है। इसी प्रकार से आठ वृश्चिक राशि है। ये नाइन हो गया, ये धनु राशि है।
और ये हो गया टेन। ये क्या है? मकर राशि है। ये हो गया कुंभ इलेवन, इसको कुंभ राशि कहते हैं। और ये हो गई मीन राशि ट्वेल्व नंबर। अब इस पे हमको आपके साथ चर्चा जो करनी है बड़ी समझ के साथ करनी है, और आप वीडियो इसलिए जरूर पूरा देखिए कि आप अगर बेसिक तौर से चल रहे हैं तो समझने में सरलता हो जाए। बुरे ग्रह या बुरे भाव, जन्म कुंडली में मैं पहले बता चुका हूं, कोई भी ग्रह बुरा नहीं होता, बुरे होते हैं भाव। हाँ, पाप ग्रहों की गणना की गई है, जैसे शनि की, राहु की, केतु की पाप की गणना है, लेकिन एक ग्रह और भी पापी है, वो है चंद्रमा। चंद्रमा कृष्ण पक्ष की छठी के बाद पापमयी प्रवृत्ति वाला हो जाता है और अमावस्या का चंद्रमा प्रबल पापिष्ट हो जाता है। हालांकि चंद्रमा शुभ ग्रह है, परंतु शुभता कब तक रहती है? शुक्ल पक्ष से लेकर के कृष्ण पक्ष की छठी तक रहती है, और शुक्ल पक्ष की अष्टमी से लेकर के हम कृष्ण पक्ष की अष्टमी तक भी कहें तो भी चंद्रमा बुरा प्रभाव नहीं देगा, लेकिन जस्ट उसके बाद चंद्रमा का बुरा प्रभाव हो जाता है। अमावस्या को चंद्रमा पापी, प्रतिपदा को थोड़ा पापी, द्वितीया को और थोड़ा पापी, ऐसे अष्टमी तक चंद्रमा का पाप प्रभाव क्षीण होता जाता है और वो शुभ प्रभाव में जाता जाएगा। अब हम चंद्रमा के बारे में आपको बता चुके हैं। मंगल भी खराब हो जाता है, पापी हो जाता है, हालांकि क्रूर ग्रह कहा गया है मंगल को भी और सूर्य को भी। अध्यात्म ज्योतिष में सूर्य जगत की आत्मा है, विश्व की आत्मा है, लेकिन भौतिक जगत में एस्ट्रोनॉमी में सूर्य को एक ग्रह कहा गया है जो कि गर्म होता है। चलिए अब हम लग्न और पंचम तथा नवम के बारे में आपको बता चुके हैं। इसको मूल त्रिकोण भी कहा गया है, मूल त्रिकोण, ठीक है, ये भी मूल त्रिकोण है और ये भी मूल त्रिकोण है। अब एक और उपाधि देखना है, लग्न से लेकर के केंद्र को, लग्न से लेकर दसम स्थान को केंद्र भी कहा गया है, जैसे लग्न केंद्र भी है।
और चतुर्थ भाव केंद्र है, सप्तम भाव केंद्र है और दसम भाव केंद्र है। जब केंद्र के ग्रह किसी के साथ बैठते हैं तो भी राजयोग का प्रभाव हो जाता है। चलिए, अब ग्रह बुरे हैं या कि भाव बुरे हैं, उस पर चर्चा कर लेते हैं। ये तो मैंने मूल त्रिकोण की तीन कंडीशंस बताई। ये चतुर्थ कंडी, द्वितीय कंडीशन है केंद्र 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 केंद्र। अब जो भाव को बड़ा बुरा कर देता है वो भाव को जरा आप देखें। जैसे इसको त्रिक भाव कहते हैं, यहां हम लिख देते हैं त्रिक भाव, त्रिक, और इसको भी कहते हैं त्रिक, ठीक है। और एक त्रिक भाव यह भी है, त्रिक भाव। अब इसमें तीन डिपार्टमेंट हो गए, ध्यान से समझिएगा, इसमें तीन भेद हो गए। जो लग्न है उसे मूल त्रिकोण और केंद्र भी कहा है, चतुर्थ है उसे केंद्र कहा है, पंचम मूल त्रिकोण है, सप्तम केंद्र है, अष्टम त्रिक है, छठा त्रिक है और बारहवां भाव त्रिक है। अब समझना है, जब त्रिक भाव के स्वामी किसी भाव के साथ युति करे, युति का मतलब होता है ग्रह के साथ बैठना। जब त्रिक भाव के स्वामी किसी ग्रह के साथ युति करें तो वो ग्रह, वह भाव दूषित हो जाता है और वह व्यक्ति उसी क्षण उस प्रभाव से हीन हो जाता है। चलिए इसे हम समझते हैं। तो हमने आपको दो विभाग बताए, तीसरा विभाग देखिए। फिलहाल हम तीसरे भाग, भाग के बारे में आपको पहले ना बताकर ये बताते हैं। अब देखिए त्रिक भाव, छठा भाव त्रिक भाव है। यहां से क्या जाना जाता है? रोग, कर्जा और दुश्मन, प्रतिस्पर्धी, जो हमारा कॉम्पिटिटर होता है, ये हमारे सामने पढ़ाई के बाद छठे भाव में आ जाता है। आपने पढ़ाई कितनी की, आपकी योग्यता कितनी प्रबल है, ये त्रिक भाव सबसे पहले आएगा। जब यहाँ का स्वामी, पंचम भाव का स्वामी यहाँ के स्वामी से ऊपर होगा, पावर में होगा, तो त्रिक भाव अर्थात अपने जो एक कैरेक्टर है हमारा, प्रतिद्वंदी है, प्रतिस्पर्धी है, कॉम्पिटिटर है, हम उसको तब हरा पाएंगे जब इसको डाउन कर देंगे। जैसे सूर्य प्रबल हो गया, बुध डाउन हो गया, तो यह प्रतिद्वंदी को हरा सकता है। यानी अपने बौद्धिक विकास से सूर्य बुध से ऊपर निकल जाएगा और कंपटीशन से उस पार होने के कारण जातक किसी भी स्तर पे योग्यता और पदवी प्राप्त कर लेता है। चलिए, ये त्रिक भाव है। अब त्रिक भाव का प्रभाव देखिए। यहां का प्रभाव यह है कि जब यहां का स्वामी जहां भी बैठेगा उस भाव को खराब कर देगा। माना कि लग्न बहुत ही बढ़िया है और लग्न का स्वामी हमेशा बढ़िया होता है, लेकिन जब छठे भाव का स्वामी, चूंकि लग्न का स्वामी मंगल है, हम यहां पर मंगल को ले चलते हैं एक प्रकार से यहां पर। अब त्रिक भाव के स्वामी के साथ मंगल की अगर युति हो जाए कहीं या दृष्टि हो जाए, त्रिक भाव का स्वामी कौन है? बुध है। वैसे भी बुध नैसर्गिक रूप से मंगल बुध की शत्रुता और समता है। यहां पर बुध आ गए। अब देखिए यहां, सॉरी बुध, यहां पर बुध आ गए। अब किस किस घर को बुध खराब करेंगे? नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन, समझिएगा। यहां का स्वामी बुध लग्नेश के साथ धन भाव में बैठ गया, क्या करेंगे? लग्न का स्वामी मंगल जातक स्वयं होता है। अब ये त्रिक भाव का स्वामी लग्न के स्वामी को दूषित कर चुका। क्यों? क्योंकि बुध मंगल के साथ हो गया, बुध इन्फेक्टेड हो गया, मंगल को इन्फेक्शन दे दिया, तब अब क्या होगा? जातक बीमार रहेगा, जातक को क्रोध बहुत आएगा, जातक अपने घर में कुटुंबियों के साथ लड़ाई झगड़े पे आमादा रहेगा, कड़वे वचन बोलेगा, जिसकी वजह से क्या होगा कि बुध यहाँ का भी स्वामी है, तीसरे भाव का भी स्वामी है। अब तीसरे भाव का स्वामी, तो तीसरा भाव क्या है? छोटे भाई बहन, मित्र, लेखन कला, राइटिंग, तीसरे भाव। तो जब यहां का स्वामी, यहां का स्वामी कुटुंब में बैठेगा, लग्न के स्वामी के साथ बैठेगा, तो दूषित कर देगा। दूषित और भी अभी आपको हम बताएंगे कि और कौन कौन सा ग्रह दूषित हुआ है। इसलिए बहुत ध्यानपूर्वक कुंडली का विश्लेषण करते समय आप फलादेश करें। एक शुक्र भी यहां से प्रभावित हो गया, क्योंकि बुध शुक्र की राशि में बैठ गया।
और सप्तम स्थान का स्वामी भी शुक्र है। अब शुक्र कहीं भी बैठेगा तो बुध से यानी षष्ठेश से प्रभावित होगा। इससे प्रभावित होने पर क्या होगा? जातक की पत्नी, जातक का व्यवसाय, पार्टनरशिप, जातक की यात्राएं दूषित हो जाएंगी। अर्थात यह केंद्र में, ये केंद्र है, केतु नहीं है, समझ लीजिएगा। केंद्र में केंद्रेश को दूषित कर दिया किसने? बुध ने, षष्ठेश ने, त्रिक भाव का स्वामी। तो अब पत्नी के साथ भी वैमनस्यता दे देगा, या पत्नी बीमार रहेगी, क्योंकि पत्नी के स्वामी के भाव में, भाव स्वामी की राशि में बैठ गया ना बुध, तो पत्नी के साथ भी आपसी मतभेद पैदा कर देगा। अच्छा, दूसरी बात, अब शुक्र इतना दूषित हो गया है कि शुक्र अगर अष्टम बैठा होगा तो जातक की पत्नी को, जातक के जीवन में सुख जातक को खुद नहीं मिलेगा और ना ही पत्नी को सुख देगा। यहां पर अगर शुक्र बैठ गया तो, अब शुक्र यहां बैठ गया तो मंगल को और दूषित कर देगा, जातक को व्यभिचारी बनाने में आमादा कर देगा। दूसरा घर चरित्र भी है, तो त्रिक भाव के स्वामी कैसे एक दूसरे को दूषित करते हैं, इसे समझाने का अभिप्राय है। ये तो हो गया एक त्रिक भाव। अब दूसरा त्रिक भाव का स्वामी, यहां के त्रिक भाव यानी छठे भाव के त्रिक भाव का स्वामी भावेश जहां बैठेगा उस भाव को दूषित तो करेगा, रोग, दुश्मन, बीमारी आदि देगा। जैसे छठे भाव के स्वामी बुध हैं और छठे तीसरे भाव के स्वामी भी बुध हैं, तो जातक को भाई बहनों का, छोटे भाई बहनों का सुख नहीं मिल पाएगा। और ऐसे में जातक के स्वभाव में क्रोध के कारण भाग्योदय में कमी आ जाएगी। ठीक, अब आठवें भाव का स्वामी, मारक स्थान का स्वामी क्या करेगा? यहां का स्वामी भी मंगल ही है। हालांकि जब लग्न मेष हो तो मंगल मार्केश नहीं बन पाएगा इतना बड़ा। जब शुक्र लग्नेश हो तो शुक्र मार्केश नहीं बन पाएगा, क्योंकि लग्न का स्वामी होने के कारण शुक्र या मंगल सदैव प्रबल रहेंगे, पावर में रहेंगे, इसलिए जातक को कोई नुकसान नहीं होगा। लेकिन जब त्रिकभाव का स्वामी मंगल को खराब करेगा तो जातक के स्वभाव में क्रोध, कटुता, रोग पैदा करेगा और कर्जा पैदा करेगा। यहां के भाव का स्वामी मंगल यहां बैठा तो जातक को बीमार करेगा, बीमारी का कारण बन जाता है, मृत्यु का कारण बन जाता है। तो नब्ज में ब्लॉकेज वगैरह करवा देता है। चलिए ये हो गया त्रिक भाव। दूसरा त्रिक भाव के बारे में बताया, अब तीसरा त्रिक भाव द्वादश स्थान है। इसको भोग क्षय व्यय स्थान कहा जाता है। इससे पैर का भी विचार किया जाता है। पैर के जो निचले भाग होते हैं जिनको तलवे कहते हैं, उनका भी भाव है। अगर यहाँ का स्वामी, यहाँ का स्वामी कहीं पर बैठ जाए, मान लीजिए बृहस्पति है यहाँ का स्वामी, मैं फॉर एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूं, क्योंकि यहाँ बृहस्पति दूषित नहीं हो पाएगा। कारण क्या है कि भाग्येश है और भाग्येश दूषित नहीं होगा इतना ज्यादा, थोड़ा बहुत कमी आएगी। तो त्रिक भाव के स्वामी लग्न में बैठेंगे तो जातक को भोगी प्रवृत्ति देंगे। लग्न भाव द्वादशेश धन भाव में बैठेगा तो जातक को ऋणी खर्चीला बनाएगा, भोगी बनाएगा, पर स्त्रियों में रत करेगा, अपना पैसा दूसरे स्त्रियों पे खर्च करेगा। ऐसा जातक अपने कुटुंबी जनों के आगे बड़ी बड़ी बातें हाँकता है। यहाँ का स्वामी जब यहाँ बैठेगा तीसरे भाई बंधुओं के भाव में, तो तीसरे भाव में बैठने के कारण द्वादशेश का भाई बंधु कुटुंबियों के साथ मतभेद रहेगा, खर्च के कारण लड़ाइयां होंगी। तो इसी के साथ साथ आपको हमने यह समझाने का प्रयत्न किया है कि त्रिक भाव के स्वामी जब किसी भावेश के साथ बैठेंगे उस भावेश को दूषित कर देंगे। तो फिर से कहता हूं, लग्न को मूल त्रिकोण भी कहा है, केंद्र भी कहा है। चतुर्थ, सप्तम, दसम ये केंद्र हैं, पंचम, नवम ये मूल त्रिकोण है। यहाँ का स्वामी राज्य कारक होता है, यहाँ का स्वामी भी राजयोग कारक होता है, यहाँ का स्वामी भी राजयोग कारक होता है। ठीक, तो अब इस वीडियो में हमने ये बताया कि कोई ग्रह बुरा नहीं होता, वह भाव के अनुसार किसी ग्रह को बुरा कर देता है। इस वीडियो में हमने आपको बेसिक रूप से बताने का जो प्रयास किया है, ये आपको कितनी समझ में आया हमें बताइएगा। मेरा प्रयास है कि आपको बड़ा कुछ बता पाऊं। लेता हूं विदा, अगले वीडियो में पुनः मिलूंगा। तब तक नमस्कार, जय श्री कृष्णा।